हाँ तो आ गए आप लोग। देवी और सज्जनों, आज के इस वीडियो में मैं चर्चा करने जा रहा हूं धनु राशि के बारे में। धनु राशि वालों के ऊपर में देवगुरु बृहस्पति यानी कि धनु के स्वामी मालिक का एक मई दो हज़ार चौबीस से चौदह मई दो हज़ार पच्चीस के बीच में कुंडली के छठे भाव में यानी कि वृषभ राशि में प्रवेश होने जा रहा है, दो नंबर की राशि में। इसका क्या प्रभाव होगा आपके ऊपर में, आपके जीवन में क्या कुछ बदलाव देखने को मिलेगा एक मई दो हज़ार चौबीस से चौदह मई दो हज़ार पच्चीस के बीच में? क्या आपके पास में कुछ बड़ा पैसा आएगा? क्या दुश्मनों पर आप विजय हासिल कर पाएंगे? क्या पारिवारिक जीवन की जो समस्याएं हैं उनसे आप बाहर निकल पाएंगे? क्या कुछ प्रॉपर्टी बना पाएंगे आप? क्या रहेगा आपका भाग्य पूरे एक साल के लिए? देवगुरु बृहस्पति आपके ऊपर में दोस्त जैसा व्यवहार करेंगे या दुश्मनों जैसा? क्या क्या फल देंगे? आइए इस वीडियो में जानने की कोशिश करते हैं। तो हेलो, नमस्कार, आदाब, सलाम, सत श्री अकाल, केम छो कस्य काय केरो हाल है केना छी अहाँ सब कैसन वानी, how are you, कैसे हैं आप लोग, केमो नाचो मनक्कम खम्भा गणी हुकुम केमती अच्छंती की खबर, नमस्तुभ्यं, राधे राधे। देवी और सज्जनों, जिस किसी भी व्यक्ति के नाम का पहला अक्षर ये यो भा भी भू ध फा और ढा हो और भे हो, उसकी राशि होती है धनु। ये यो भा भी भू ध फा ढा भे, इसमें से किसी भी अक्षर से अगर आपका नाम शुरू होता है तो आपकी राशि होती है धनु। ये वीडियो उन सभी लोगों के लिए है जिसकी नाम राशि धनु है अथवा जन्म राशि धनु है या जन्म लग्न धनु है। आपका कनेक्शन कहीं से भी अगर धनु के साथ है तो ये वीडियो आप ही के लिए है। धनु, मकर, कुंभ, मीन, मेष, वृष, कुंडली के छठे भाव में ही प्रवेश रहेगा, ये तय हो गया। आइए छठे भाव में देवगुरु बृहस्पति के बैठने के कारण क्या क्या फल मिलेगा इस बात को समझने की कोशिश करते हैं। देवी और सज्जनों, कुंडली के छठे भाव में देवगुरु बृहस्पति के बैठने के कारण आप एक मधुर भाषी व्यक्ति के तौर पर में जाने जाएंगे। आपकी भाषा कौशल, आपकी वाणी कौशल बड़ी कमाल की होगी। इतना कमाल का कि जब जो लोग आपसे पाँच दस मिनट बात कर लेंगे वो आपके चंगुल से बाहर नहीं निकल पाएंगे, आप ही के जाल में फंस के रह जाएंगे। आपकी वाणी मोहनी शक्ति में आकर के वो फंस जाएंगे। आपके वाणी में वो आकर्षण, वो शक्ति, वो ताकत होगी। हमारे यहाँ एक कहावत है कि यही मुंह पान खिलाता है और यही मुंह जूता भी खिलाता है। तो वाणी अगर अच्छी है तो पान भी खिलाएगा, पानी भी पिलाएगा, सम्मान भी दिलाएगा। और वाणी अगर खराब है तो जूता भी लगेंगे, थप्पड़ भी लगेंगे, लात मुके और घूसे भी लगेंगे।
तो वाणी का बहुत बड़ा रोल हमारे जीवन में होता है। तो आपकी वाणी इस समय में एक मई दो हज़ार चौबीस से चौदह मई दो हज़ार पच्चीस के बीच में बड़ी मीठी और बहुत ही सुंदर रहेगी। इस समय में ज्योतिष विद्या में भी आपकी खूब रुचि जागृत होगी और आप एक अच्छे ज्योतिष के तौर पर में भी जाने जाएंगे। आपकी ज्योतिष विद्या में पकड़ बढ़ती चली जाएगी। एक सामान्य नॉर्मल ज्योतिष से अगर आप सामान्य व्यक्ति भी हैं फिर भी इन चीज़ों को पढ़ करके, यूट्यूब पे वीडियो देख करके, ज्ञान अर्जन करके आप इनसे ऊपर हो जाएंगे। यानी कि ज्योतिष में पकड़ आपकी गहरी हो जाएगी, ज्योतिष में रुचि आपकी गहरी हो जाएगी। देवी और सज्जनों, इस समय में आपको विवेक का सहारा मिलेगा। आप एक विवेकी व्यक्ति के तौर पर में जाने जाएंगे, विवेक का सहारा मिलेगा। शील स्वभाव आपका बहुत अच्छा रहेगा। आपकी प्रसिद्धि इस समय में देखने लायक होगी। आपके बारे में दूर दूर तक बातें, कुछ न कुछ चर्चा निश्चित तौर पर में चलेगी अच्छी बातों के बारे में कि ये व्यक्ति जो है सो ऐसा है, बड़ा बुद्धिमान है, बड़ी भाषा इसकी बड़ी मीठी है, ये ज्योतिष विद्या को भी बड़ा अच्छे तरीके से जानने वाला है, इत्यादि कुछ न कुछ आपके बारे में अच्छी से अच्छी बातें जो है सो निकलती हुई प्रतीत हो रही है। देवी और सज्जनों, आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि इतना ही नहीं, कुंडली के छठे भाव में बैठने के कारण एक विद्वान, सुयोग्य विद्वान व्यक्ति के तौर पर में आप जाने जाएंगे। आपकी विद्वता इस समय में देखने लायक होगी। सुकर्मरत इस समय में रहेंगे आप। अच्छे अच्छे काम को खोज खोज के करने की कोशिश करेंगे। अच्छे अच्छे काम में आपकी रुचि रहेगी, जानने का प्रयास करेंगे, करने का प्रयास करेंगे और काम करेंगे आप। शरीर थोड़ा सा दुर्बल हो सकता है, शरीर बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं, बहुत ज़्यादा पावरफुल नहीं, तो बहुत ज़्यादा कमज़ोर भी नहीं, हल्का फुल्का दुर्बल शरीर, कमज़ोर, मोटा कम देखने में लग सकता है। लेकिन प्रकृति आपकी बड़ी कमाल की रहेगी। उदार प्रकृति के आप स्वामी रहेंगे, बहुत उदार प्रकृति के आप मालिक रहेंगे। अगर कोई कुछ मांग ले, कोई कुछ कह दे तो उससे आप पीछे नहीं हटेंगे। कहते हैं कि मांगो उसी से जो दे दे खुशी से और कहे ना किसी से। इस समय में उसी व्यक्ति के तौर पर में आप जाने जाएंगे। आपसे जो कोई मांगेगा तो उसे दे देंगे खुशी से और कहेंगे भी ना किसी से। ये स्वभाव आपके अंदर आ जाएगा, यानी कि आप यानी कि आप एक बहुत ही बड़े स्तर के, जो जिस हैसियत में है उसी हैसियत में उदारता उसकी देखने को मिलेगी। इसके कारण से हर तरफ लोग भी आपको मान सम्मान करेंगे, लोग भी आपको मानेंगे, लोग भी आपकी वैल्यू करेंगे, लोग भी आपकी इज्जत करेंगे और आप लोक मान्य कहलाएंगे। हेल्थ वाइज किसी प्रकार की इशू वगैरह अगर आ रही थी तो उसमें भी बहुत ज़्यादा राहत देखने को मिलेगी और आपके प्रताप के बारे में भी इस समय में हर तरफ चर्चा जो है सो देखने को मिल सकती है। छठे भाव से देवी और सज्जनों पंचम दृष्टि एक दो तीन चार पाँच कुंडली के दसम भाव पे पड़ेगी और कुंडली के दसम भाव को जब देवगुरु बृहस्पति पूर्ण दृष्टि से देखते हैं तो महर्षि कहते हैं कि ये आपको यहाँ तक कि राजमान्य तक बना देते हैं। जो बड़े बड़े लोग हैं, हायर क्लास के लोग हैं, राजा समान व्यक्ति है, अपने आप में वो किसी राजा से कम नहीं है, ऐसे लोगों के बीच में भी आपको मान सम्मान की प्राप्ति होती है। ऐसे लोगों के बीच में भी आपको जो है सो क्या मिलता है, इज्जत मिलती है, प्रतिष्ठा मिलती है। आप एक सुखी व्यक्ति के तौर पर में जाने जाएंगे। आपके सुख में खूब वृद्धि होने जा रही है। धन की प्राप्ति भी होगी और पुत्रादि का सुख भी आपको प्राप्त होगा, यानी कि धन और संतान दोनों के सुख से युक्त रहेंगे आप। कुछ जमीन वगैरह खरीदने का धनु राशि वाले आपको अवसर मिलेगा, अपने नाम से आप भूमिपति कहलाएंगे और ऐश्वर्यवान कहलाने का भी अवसर आपको प्राप्त होगा। देवी और सज्जनों, यहाँ से सप्तम दृष्टि कुंडली के बारहवें भाव पर पड़ेगी, जो बारहवें भाव पर पड़ने के कारण राजाओं जैसी जिंदगी जीना चाहिए। खूब भोग विलास खर्च वर्च खूब करेंगे, पैसे को बचाने की कोशिश नहीं करेंगे। किसी बात को लेकर के थोड़ा सा मन दुखी भी हो सकता है। नवम दृष्टि जो है सो कुंडली के द्वितीय भाव पर पड़ेगी और दूसरे भाव पर में नवम दृष्टि पड़ने के कारण पिता के धन का आप जरूर कुछ नुकसान कर देंगे। पितृधन नाशक योग भी बनता है, लेकिन खुद के बूते पर में खुद के बदौलत धन अर्जन करेंगे, खुद के बदौलत परिवार के लोगों के लिए भी कुछ करने की कोशिश करेंगे। इस समय में आपके जितने भी फ्रेंड सर्कल हैं उसमें कुछ श्रेष्ठ मित्र आपको मिलेंगे और उसमें भी सबसे श्रेष्ठ अपने आप को आप समझेंगे नहीं, आप रहेंगे। हर तरफ मान सम्मान प्रतिष्ठा की प्राप्ति का अच्छा खासा योग आपके लिए बन रहा है और छठे भाव में प्रवेश के कारण कुछ हल्का फुल्का हेल्थ वाइज इशू भी सामने आएगी। एक साल का लंबा पीरियड है। संतान से कभी कभी बेमनस्यता की स्थिति भी देखने को मिल सकती है। धन का एक आध जगह पर में कभी कभी कुछ दिनों के लिए कमी भी महसूस हो सकती है। पेट से संबंधित कुछ इशू सामने आ सकती है। कुछ लोग आपके विरोध में भी आ सकते हैं। तो समय अच्छा है, कुछ मामलों को अगर दो चार मामलों को छोड़ दिया जाए तो। तो देवी और सज्जनों, यही थी धनु राशि वालों के लिए राशि फल, जिसमें हमने आपको बताने का प्रयास किया कि आपके लिए आखिर ये समय कैसा रहेगा, किस मामले में बढ़िया रहेगा तो किस मामले में खराब रहेगा। हमने सब कुछ बताने की कोशिश की है। उम्मीद करता हूं कि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा। कुछ लोग कहते हैं कि गुरुदेव, जो अच्छा फल होता है वो सिर्फ हमें सुनने को मिलता है, देखने को नहीं मिलता। जो बुरा फल है वो हमें सुनने को भी मिलता है और देखने को भी मिलता है। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो आपको जरूरत है अपने हस्तरेखा और जन्म कुंडली की जांच करवाने की। आप जांच करवाएं अपने हस्तरेखा और जन्म कुंडली की।
सही और एक्यूरेट जानकारी लेने की कोशिश करें, योग्य ज्योतिष से मिलें। मुझसे मिलना चाहते हैं तो सामने व्हाट्सएप नंबर है seven zero six two seven five seven double nine six पर अपनी डिटेल, जन्म तारीख, जन्म समय, जन्म स्थान, दोनों हाथ के हथेली का फोटो अवश्य भेजें। आपको सही और एक्यूरेट जानकारी प्राप्त होगी। उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके इसके बेल आइकन के बटन को दबाएं। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम। बोलिए राधे।